देश के सबसे बड़े बिजनेसमैन मुकेश अमबानी की बेटी अनंत अमबानी का प्री वेडिंग फंक्शन इस वक्त जामनगर में हो रहा है। बेहत खूपसूरत लग रही थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर नीता अमबानी को तयार किस ने किया था? नहीं जानते न? तो चरिया आज की वीडियो में जान लीजिए। नमस्कार आप देख रहे हैं बोल्ड स्काय और मैं हूँ आप सभी के साथ क्रितिका। कि अब लोगों को इंतजार है फंक्शन के डेट टू और डेट थी का। अमबानी परिवार का वेस्टन लुक देखने के बाद ऐसा अंदाज़ा लगाया जवा रहा है कि नीता अमबानी, ईशा, श्लोका और रधिका, चारों अमबानी लेडिज, इंडियन लुक में नजर डाल सकती हैं, ऐसे में अगर सेलेबरिटी इंडियन लुकी बात करें तो हर किसी की पहली चोइस होती है डॉली जायन, अब आखिर डॉली जायन है कौन, डॉली जायन एक सेलेबरिटी ड्रेप आर्टिस्ट है, इनके हुनर की बात करें तो डॉली एक साड़ी और दुपटे को कम से कम 325 अलग-अलग स्टाइल से ड्रेप कर सकती है लमका बुक आफ रिकॉर्ड होल्डर डॉली जैन पहले भी नीतामबानी को साड़ी पहना चुकी है अगर डॉली के प्राइजस की बात करें तो साड़ी ट्रिपिंग के लिए सेशन के लिए यानि सिफ एक सेशन के लिए डॉली 35,000 से लेकर दो लाख रुपए तक की फीज चार्ज करती है नीतामुकेश अंबानी कल्ट्रोल सेंटर के लांच के मौके पर डॉली जैन ने ही नीतामबानी के साड़ी ट्रिपिंग की थी पादुकोर्ण, आलिया भट और नयनतारा की शाधी की साड़ी और लेहेंगी की कर चुकी है अब ऐसा अंदाजा लगाया जा रहा है कि डॉली अनंतर राथिका के प्री वेडिंग फंक्शन के लिए भी ट्रेपिंग कर सकती है इसी के साथ लोगों के मन में ये भी जानने के उच सकता है कि आखर इस बारमबानी परवार के लिए ट्रेडिशनल स्टाइलिंग करने के लिए डॉली जान कितनी कीमत वसोलती है फिलाल आज की इस वीडियो में इतना ही और भी ऐसी वीडियो को देखने के लिए आप जुड़ रही बोल स्काई के साथ तब तक के लिए नमस्कार यादो यादो बाते टाब टो उपचाँ तक के लिएक्सक्णर तक के लिए यादो यादोंट्स्टा वे पेवादोंटर अज़ पर जात वादोंटर दो को अ झाल